बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel maths with Afshan class eight. आज हम करने जा रहे हैं exercise 7C। 7c का फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन the blanks. इसमें फर्स्ट पे हमें दी गई multiplication of polynomial is based on the dash law. वो कह रहे हैं कि जो हम पॉलिनोमियल्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो किस चीज़ पे बेस करती है, यानी किस चीज़ पे वो, यानी किस लॉ के तहत हम उनको क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो कौन सा लॉ है जिसके ज़रिए हम उनको मल्टीप्लाई करते हैं, तो वो है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ठीक है। सेकंड पे आपको दी गई है when a plus b and b minus twelve are multiply using the FOIL method the terms dash and dash are multiplied first. FOIL method बच्चों कौन सा मेथड होता है? ऐसा मेथड जिसमें फर्स्ट टर्म को इधर फर्स्ट टर्म से ऐसे मल्टीप्लाई किया जाता है, फिर फर्स्ट टर्म को सेकंड के साथ, फिर सेकंड टर्म को आप फर्स्ट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, फिर सेकंड को सेकंड के साथ। ये फॉइल लॉ होता है या फॉइल मेथड होता है, ठीक है। इसमें आप देखें the terms dash and dash are multiplied first, यानी कौन सी ऐसी टर्म्स है जो कि फर्स्ट जो है मल्टीप्लाई होती हैं। ये देखें ए और बी, ए को हम बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे A and B. The FOIL method is appropriate only when multiplying dash expression. FOIL method उन पे अप्लाई किया जाता है, उन एक्सप्रेशन पे जो कि कितनी होते हैं, टू, यानी टू एक्सप्रेशन। अब ये देखें ये वन एक्सप्रेशन, ये टू एक्सप्रेशन है, ठीक है। इन पे हम क्या कर सकते हैं, फॉइल मेथड को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे two. When 48x cube minus 18x is divided by 6 the answer is. वो कह रहे हैं कि जब 48x cube minus 18x को हम 6 पे डिवाइड करते हैं तो आंसर क्या आता है। इसको बच्चों आप डिवाइड करके भी यहाँ पे देख लें, यहीं पे मैं आपको करके दिखाती हूँ। आप यहाँ पे ये 48x cube minus eighteen x को अंदर रखेंगे, ठीक है, और डिवाइड करेंगे किस पे कर रहे हैं, बाय सिक्स, ठीक है, सिक्स पे कर रहे हैं। अब मैंने यहाँ पे फोर्टी एट एक्स क्यूब बनाना है, ठीक है, तो मैं इसको सिक्स को किसके साथ मल्टीप्लाई करूँगी, एक तो एट के साथ करूँगी, सिक्स एट ज़ार फोर्टी एट हो जाएगा, फिर साथ में एक्स क्यूब के साथ भी करूँगी क्योंकि मुझे ये फर्स्ट टर्म बनानी है फोर्टी एट एक्स क्यूब, तो एट एक्स क्यूब के साथ मल्टीप्लाई करूँगी तो यहाँ पे फोर्टी एट एक्स क्यूब हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे, प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो माइनस एटीन एक्स को हम यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट में हमने एटीन एक्स बनाना है, अब माइनस एटीन एक्स, तो अब मैं सिक्स को किसके साथ मल्टीप्लाई करूंगी, मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगी माइनस थ्री एक्स के साथ। माइनस थ्री एक्स के साथ जब सिक्स को मल्टीप्लाई किया जाता है तो माइनस एटीन एक्स आ जाता है। साइन चेंज करेंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आया है, eight x cube minus three x, ठीक है। यहाँ पे अब आप क्या लिख देंगे, eight x cube minus three x.
नेक्स्ट में हमें कहा गया multiplying x minus five by x minus nine gives. अब आप इसको बच्चों मल्टीप्लाई कर लें, एक्स को एक्स के साथ करेंगे तो एक्स स्क्वेयर हो जाएगा, ठीक है। फिर एक्स को नाइन एक्स के साथ, नाइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस नाइन एक्स आएगा। फिर क्या करेंगे आप, फिर ये माइनस फाइव को लेंगे, माइनस फाइव को जब एक्स के साथ करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस फाइव एक्स आ जाएगा, और माइनस फाइव को माइनस नाइन से करेंगे तो फोर्टी फाइव आ जाएगा। अब ये माइनस नाइन एक्स है और ये माइनस फाइव एक्स है, दोनों माइनस के हैं तो इनको ऐड कर लेंगे तो ये माइनस फोर्टीन एक्स बन जाएगा। तो यहाँ पे इस फिल इन the blank में क्या आएगा, x square minus fourteen x plus forty five, ठीक है, ये इसका आंसर आ जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू की जो स्टेटमेंट है उसमें हमें कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं और कहा गया है कि बताएं इसमें कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सी फॉल्स है, ठीक है, ये आपने बताना है। Product of a plus one and a plus two is, वो कह रहे हैं कि इन दोनों टर्म्स को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई के, करने के बाद product a square plus three a plus four आता है। तो बच्चों इन दोनों टर्म्स को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने पे प्रोडक्ट ये नहीं आता है, ठीक है। देखें ए को ए से करेंगे तो ए स्क्वायर, फिर ए को टू से करेंगे टू ए बन जाएगा, ठीक है, फिर प्लस ए और फिर प्लस टू, ठीक है। इनको जब मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा ये प्रोडक्ट ये नहीं आता, it's mean के स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है। Two a plus b is a binomial expression, इसमें देखें वो कह रहे हैं कि टू ए प्लस बी एक बायनोमियल एक्सप्रेशन है, तो जी हाँ ये एक बायनोमियल एक्सप्रेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, true. When three x square plus five x is multiply by two x plus y the answer is, वो कह रहे हैं जब इस टर्म को हम इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आंसर ये आ रहा है। जब हम बच्चों इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आंसर नहीं आता, तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, फिर फॉल्स हो जाएगी। Three m square plus sixteen m minus twelve is divided by, जब इस टर्म को हम एम प्लस सिक्स पे डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर में हमारे पास थ्री एम माइनस टू आता है, तो ये ठीक है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। Five x cube minus five x square plus three x is divided by, जब इस टर्म को हम एक्स पे डिवाइड करते हैं तो फिर कोई रिमाइंडर नहीं आता, तो हम जब इस पे सॉल्व करते हैं, इस टर्म को अंदर रखें, एक्स पे डिवाइड करते हैं तो इसके बाद हमारा क्वेश्चन कम्प्लीटली सॉल्व हो जाता है, कोई रिमाइंडर नहीं बचता, तो it's mean कि स्टेटमेंट क्या है, फिर ट्रू है। क्वेश्चन नंबर टू बच्चों कंप्लीट हो गया। आप क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। Divide the first expression by the second, इसमें हमें एक्सप्रेशन दिए गए हैं, दो एक्सप्रेशन दिए गए हैं, ठीक है। वो कह रहे हैं कि फर्स्ट एक्सप्रेशन को आप डिवाइड करें सेकंड एक्सप्रेशन पे, यानी इस टर्म को आपने अंदर रखना है और इस टर्म पे आपने इस पर डिवाइड करना है। तो ये क्वेश्चन हम इसका सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं।
Exercise 7C का बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री हम सॉल्व कर रहे हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन आपने इनको पूरी तरह से फोकस अपना रखना है और इनको अच्छी तरह से समझना है, तो फिर ये आपको बहुत अच्छी तरह समझ आ जाएंगे। ये हमारा फर्स्ट एक्सप्रेशन है, ये हमारा सेकंड एक्सप्रेशन है, ठीक है। हमने फर्स्ट एक्सप्रेशन को अंदर रखना है, सेकंड पे इसको डिवाइड कर देना है। हम यहाँ पे रखेंगे a square plus two a b plus b square और ए प्लस बी पे इसको डिवाइड करेंगे। अब हमने क्या करना होता है बच्चों, पहली हमारी जो टर्म होती है हमने उसको बनाना होता है। हमने यहाँ पे ए स्क्वायर बनाना है, ए स्क्वायर क्योंकि इसके नीचे मैंने लिखना है ए स्क्वायर। अब हमारे फर्स्ट टर्म है ए, इस ए को मैं किसके साथ मल्टीप्लाई करूं कि ए स्क्वायर आ जाए। तो ए को बच्चों देखें, जब ए के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ए स्क्वायर आ जाता है। तो यहाँ पे मैं ए लिखूंगी, ठीक है। तो ये ए और ए कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन फिर ये प्लस का साइन है और साथ में ये ए और बी भी आपस में मल्टीप्लाई होंगे, तो ए बी, तो ये ए बी इसके नीचे आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना होता है, साइन चेंज करने होते हैं। ये इसके साथ कोई साइन है, it's mean के प्लस का साइन है जो कि कन्वर्ट हो जाएगा माइनस में, ये प्लस भी माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। अभी प्लस ए स्क्वायर है, ये माइनस ए स्क्वायर है, दोनों कट जाएंगे। प्लस टू ए बी है और ये माइनस ए बी है, तो टू ए बी में से वन ए बी माइनस कर दें तो वन ए बी बच जाता है, वन को लिखने की ज़रूरत नहीं, तो ए बी जस्ट लिखेंगे। प्लस अब ये बी स्क्वायर जो है इसको हम ऐसे ही नीचे लिख लेते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है कि अब हमें ये टर्म बनानी है, ए बी बनाना है। तो ए बी बनाने के लिए मैं ए को किसके साथ मल्टीप्लाई करूंगी, ज़ाहिरी बात है बी के साथ मल्टीप्लाई करूंगी। ए को जब बी के साथ मल्टीप्लाई करूंगी तो ए बी बन जाएगा, ठीक है। और इस तरह हमारी टर्म है ए प्लस बी, तो अगर हम यहाँ पे ए प्लस बी को, ठीक है, ए किसके साथ मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बी के साथ, तो ये ए बी बनेगा, प्लस बी को बी से करेंगे तो बी स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अब हम क्या लिख लेंगे, प्लस बी के साथ कर रहे हैं तो बी लिखेंगे, यहाँ पे बन गया हमारा ए बी, और ये बी इस बी के साथ मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर। साइन चेंज करें, ये प्लस है तो माइनस, प्लस है तो minus, plus a b minus a b से कट जाएगा, plus b square minus b square से कट जाएगा, तो रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आ जाएगा। क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया, तो आंसर हमारा क्या आ गया है यहाँ पे, ए प्लस बी, ये हमारा क्या आ चुका है आंसर, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर थ्री बच्चों कंप्लीट हो गया। इसी तरह क्वेश्चन नंबर फोर भी है, वो भी इसी तरह ही साइन का फ़र्क आ रहा है, बाकी उसी तरह ही है। इस टर्म को हमने अंदर रखना है, इस टर्म पे करना है डिवाइड। हम यहाँ पे a square minus two a b plus b square को लिख देते हैं और ए माइनस बी को बाहर रखते हैं, इस पर डिवाइड करते हैं। अब हमें ए स्क्वायर बनाना है तो ए को मैं ए के साथ मल्टीप्लाई करूँगी तो ए स्क्वायर बन जाएगा। फिर ये माइनस का साइन है तो यहाँ पे माइनस आएगा तो ए बी मल्टीप्लाई होके ए बी आ जाएगा। अब आप साइन चेंज करेंगे, ये प्लस है तो माइनस, ये अब माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अब plus a square minus a square से कट जाएगा और ये माइनस टू ए बी में से वन ए बी को आप माइनस करेंगे तो माइनस ए बी बचेगा, प्लस बी स्क्वायर ऐसे ही आ जाएगा। ठीक है, अब हमने क्या बनाना है, अब यहाँ पे माइनस ए बी बनाना है। ठीक है, अब हमने क्या करना है कि ए को माइनस बी के साथ मल्टीप्लाई करना है। ए को हमने किससे मल्टीप्लाई करना है, माइनस बी के साथ, तो फिर ये माइनस ए बी बनेगा। ठीक है, ए को मैं कर रही हूँ मल्टीप्लाई माइनस बी के साथ, तो यहाँ माइनस ए बी बन गया है और ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस, बी को बी से करेंगे तो बी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब आपने करने हैं साइन चेंज, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो माइनस। अब ये माइनस ए बी और ये प्लस ए बी है, कट जाएगा, plus b square minus b square ये भी कट जाएंगे, तो रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आ गया है। तो आंसर हमारा क्या बन रहा है यहाँ पे, ए माइनस बी। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आ चुका है। इसी तरह बच्चों हम क्वेश्चन नंबर फाइव कर लेते हैं। ये सारे क्वेश्चन बहुत ईजी हैं, आपने फोकस करना है तो आपको इजीली समझ आ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव हमें a cube minus b cube दिया गया है, जिसको हमने डिवाइड करना है किस पे, ए माइनस बी पे। तो हमने a cube minus b cube को अंदर रखना है और ए माइनस बी को बाहर रखना है। अब मैंने यहाँ पे बनानी है ए क्यूब की टर्म। ठीक है, ए को मैं किसके साथ मल्टीप्लाई करूं कि ए क्यूब बन जाए, तो मैं इसको ए स्क्वायर से करूंगी। ठीक है, फिर क्या बन जाएगा, ए क्यूब बन जाएगा। अब यहाँ पे मैं लिख दूंगी ए स्क्वायर, यहाँ पे बन गया ए क्यूब। ठीक है, अब देखें ये बच्चों अब माइनस ए स्क्वायर बी के साथ मल्टीप्लाई होने के बाद माइनस ए स्क्वायर बी बनेगा। अब यहाँ पे हमारी इस पावर वाली कोई टर्म नहीं है, ये क्यूब वाली है, इसके नीचे नहीं लिख सकते हैं हम। अगर यहाँ पे क्यूब बन रहा होता तो हम इसके नीचे लिखते। अब यहाँ बन रहा है ए स्क्वायर बी, तो वो अब हम यहाँ पे सेपरेट करके लिख लेंगे। ठीक है, ए स्क्वायर बी साथ में माइनस का साइन, क्योंकि माइनस है यहाँ पे। अब साइन चेंज कर लेंगे तो यहाँ पे मैंने प्लस था तो माइनस कर दिया, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद अब ये plus a cube minus a cube से कट जाएगा और ये जो टर्म आपने लिखी है साइड पे करके पहले आप इसको अब यहाँ पे लेके आएंगे ए स्क्वायर बी, और ये जो माइनस बी क्यूब ऊपर है उसको फिर सेकंड पे लेके आएंगे। ठीक है, अब आपने यहाँ पे बनानी है a square b. A square b बनाने के लिए अब आप क्या करेंगे कि यहाँ पे ए को मल्टीप्लाई करेंगे ए बी के साथ। ठीक है, क्या बनानी है आपने, ए स्क्वायर बी बनानी है, उसको आप मल्टीप्लाई कर लेंगे फिर, और यहाँ पे मल्टीप्लाई करके आपका ए को आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, ए बी के साथ।
ठीक है, तो ये आपने यहाँ पे ए बी के साथ करेंगे तो ए स्क्वायर बी बन जाएगा। अब आपने क्या करना है कि यहाँ पे लिख लेना है ए स्क्वायर बी, जिससे मल्टीप्लाई किया है ए बी, इसको यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, ए बी। अब बच्चों हमने क्या करना है, यहाँ पे हमने किससे मल्टीप्लाई किया, ए बी के साथ, जो कि था प्लस का, तो प्लस का साइन भी यहाँ पे लगाएंगे। अब ये देखें बच्चों, ये बन चुका है ए बी के साथ ए मल्टीप्लाई होके ए स्क्वायर बी, फिर ये ए बी जो है माइनस बी के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बनेगा माइनस ए बी स्क्वायर। इसको भी हम अलहदा से लिख लेंगे क्योंकि यहाँ पे क्यूब वाली वैल्यू है जो कि हम यहाँ इस स्क्वायर वाली वैल्यू के इसके नीचे नहीं लिख सकते। तो अब यहाँ पे हमारा क्या बन गया है, माइनस ए बी स्क्वायर, इसको हम सेपरेट लिख लेते हैं। अब हमने क्या करना है कि यहाँ पे साइन चेंज करने हैं, ये प्लस है माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएंगे। और यहाँ से हम पहले इस टर्म को नीचे ले आएंगे ए बी स्क्वायर और माइनस बी क्यूब को यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अब हमने बनाना है A B square. A B square बनाने के लिए मैं ए को किसके साथ मल्टीप्लाई करूँगी, बी स्क्वायर के साथ, तो ये ए बी स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख दूँगी प्लस बी स्क्वायर, इसके साथ मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो ये ए बी स्क्वायर बनेगा। ये बी स्क्वायर फिर माइनस बी के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, माइनस बी क्यूब बन जाएगा। साइन चेंज करेंगे, ये प्लस है तो माइनस, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब देखें बच्चों कि यहाँ पे प्लस ए बी स्क्वायर है, ये माइनस ए बी स्क्वायर है। जो साइन चेंज किया जाता है, जो बाद में आता है साइन, अब इस टर्म का साइन वो वाला टर्म साइन बन जाता है, ठीक है। या प्लस ए बी स्क्वायर नहीं रहा, ये जो चेंज करके माइनस आया ना, तो अब ये ख़त्म हो चुका है प्लस, अब ये माइनस ए बी स्क्वायर बन चुका है और ये ऊपर प्लस ए बी स्क्वायर है तो दोनों कट जाएंगे। इसी तरह माइनस बी क्यूब है और ये वाला जो चेंज होके प्लस बी क्यूब बन चुका है तो ये दोनों आपस में कट जाएंगे, रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अब आंसर हमारा क्या आ रहा है, A square plus A B plus B square, A square plus A B plus B square लिख लेते हैं, A square plus A B plus B square, ये आपका क्या आ चुका है आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव बच्चों कंप्लीट हो गया। इसी तरह आप क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स मैंने यहाँ पे लिख लिया, A cube plus B cube, इसको डिवाइड करना है हमने ए प्लस बी पे। इसी तरह करेंगे, A cube plus B cube को अंदर रखेंगे, ए प्लस बी पे डिवाइड करेंगे, ठीक है। अब हमने जब इस पे डिवाइड करना है तो अब हम देखते हैं कि यहाँ पे हमें ए क्यूब बनाना है, तो ए को मैं ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूँगी तो ए क्यूब बन जाएगा। यहाँ पे लिखूँगी ए स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा ए क्यूब, और फिर ए स्क्वायर को बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ए स्क्वायर बी बनेगा। यहाँ पे ये क्यूब वाली वैल्यू है तो ये इसको मैं यहाँ पे लिख लूँगी, ठीक है। अब साइन चेंज कर लेंगे, ये प्लस है तो माइनस, ये भी प्लस था तो ये माइनस हो जाएगा, ये कट जाएंगे। अब इस टर्म को हम पहले नीचे यहाँ पे लिख लेंगे, और फिर बाद में क्यूब वाली टर्म को लिखेंगे। अब यहाँ पे मैंने बनाना है minus a square b. A को मैं किसके साथ मल्टीप्लाई करूँ कि माइनस ए स्क्वायर बी बन जाए। ए को मैं मल्टीप्लाई करूँगी माइनस ए बी के साथ, ठीक है। फिर ये देखें माइनस ए स्क्वायर बी बन जाएगा, तो यहाँ पे मैं लिखूँगी माइनस ए बी, तो ये बन चुका है माइनस ए स्क्वायर बी, ठीक है। और उसके बाद फिर माइनस ए बी को जब बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो minus plus minus a b square, उसको हम अलहदा से लिख लेंगे, ठीक है। अब करेंगे साइन चेंज, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। अब ये माइनस ए स्क्वायर बी है, ये प्लस ए स्क्वायर बी है, कट जाएंगे। अपोजिट साइंस हैं इन दोनों के, सेम वैल्यूज़ हैं बट अपोजिट साइन, तो इसलिए ये कैंसिल हो जाएंगे। अब यहाँ से हम ए बी स्क्वायर को पहले लिख लेंगे और प्लस बी क्यूब को बाद में लिख लेंगे। अब हमें यहाँ पे बनानी है ए बी स्क्वायर। ए को मैं किसके साथ मल्टीप्लाई करूँ कि ए बी स्क्वायर बन जाए। ए को मैं बी स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करूँगी तो ए बी स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख लूँगी प्लस बी स्क्वायर। अब यहाँ पे बन जाएगा ए बी स्क्वायर। फिर इस बी स्क्वायर को बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बी क्यूब बन जाएगा। अब साइन चेंज कर लेते हैं, ये प्लस ए बी स्क्वायर है, ये minus a b square cut जाएगा, plus b cube minus b cube से कट जाएगा, तो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा। और आंसर हमारा क्या बन रहा है, a square minus a b plus b square. ये हमारा क्या आ चुका है आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स बच्चों कंप्लीट हो गया है। अभी हम क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन भी इसी पैटर्न से आपने करना है। ये मैंने क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पे लिख लिया है। X cube plus x square minus three x minus two, ठीक है। इसको हमने किस पे डिवाइड करना है, एक्स प्लस टू पे। बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको भी आप इसी पैटर्न से करेंगे जैसे प्रीवियस क्वेश्चन किए हैं। इस टर्म को आपने रखना है अंदर, x cube plus x square minus three x minus two, divide करना है एक्स प्लस टू पे, ठीक है। अब हमें पहले क्या बनाना है, हमें फर्स्ट टर्म बनानी होती है बच्चों, एक्स क्यूब बनाना है। तो x को मैं एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करूंगी, देखें x को एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करूंगी तो एक्स क्यूब बन जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे आ जाएगा एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया है इसको यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। फिर इस एक्स स्क्वायर को टू से मल्टीप्लाई करें तो क्या बन जाएगा, टू एक्स स्क्वायर, जो कि हम यहाँ पे लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर, क्योंकि ये एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर की टर्म इसके नीचे हम लिखेंगे, ठीक है। पावर को आपने देखना होता है, पावर के हिसाब से आपने एडजस्टमेंट करनी होती है। अब यहाँ पे साइन चेंज करेंगे, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो minus, x cube plus x cube है, ये minus x cube cancel, अब ये माइनस टू एक्स स्क्वेयर है, ये प्लस वन एक्स स्क्वेयर है, माइनस हो जाएगा तो माइनस एक्स स्क्वेयर आ जाएगा, माइनस थ्री एक्स ऊपर से ऐसे लिख लेंगे माइनस टू, ठीक है। अब हमने नेक्स्ट पे क्या करना है, हमने माइनस एक्स स्क्वेयर बनाना है। एक्स प्लस टू को किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, अब ये जो x है, ठीक है, इसको मैं माइनस एक्स के साथ मल्टीप्लाई करूँगी। देखें x को माइनस एक्स के साथ तो माइनस एक्स स्क्वेयर बन जाएगा, तो यहाँ पे मैं लिख दूँगी माइनस एक्स, तो ये बन गया माइनस एक्स स्क्वेयर। फिर इस माइनस एक्स को आपने प्लस टू से मल्टीप्लाई करना है तो माइनस प्लस माइनस आ जाएगा, साथ में टू एक्स आ जाएगा, माइनस टू एक्स इसके नीचे लिखेंगे, साइन चेंज करेंगे, ये minus x square plus x square से कट जाएगा, ये माइनस थ्री एक्स है प्लस टू एक्स है, माइनस होके माइनस एक्स बच जाएगा और माइनस टू, ठीक है, ये माइनस टू ऊपर से लिख लिया है। अब हमने क्या बनाना है, माइनस एक्स। अब एक्स तो ऑलरेडी है हमारे पास, तो हम सिर्फ हमें क्या चाहिए, माइनस का साइन। तो मैं क्या करूँगी, एक्स को माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगी। देखिए एक्स को जब माइनस वन से मल्टीप्लाई किया जाता है तो माइनस एक्स आंसर आता है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी माइनस वन और माइनस एक्स के आ गया यहाँ पे। फिर इस माइनस वन को आपने प्लस टू से मल्टीप्लाई करना है तो माइनस वन प्लस टू से मल्टीप्लाई होकर माइनस टू हो जाएगा, जो कि यहाँ पे लिखेंगे। साइन चेंज करेंगे, माइनस एक्स प्लस एक्स से कट जाएगा, माइनस टू प्लस टू से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। रिमाइंडर जीरो हो गया, क्वेश्चन पूरी तरह सॉल्व हो चुका है। आंसर क्या आ रहा है, x square minus x minus one, जो कि हमारा इस क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।